एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। वीडियो थोड़ा सा लेट आ रहा है क्योंकि इंटरनेट का प्रॉब्लम था और बहुत तेज़ बारिश हो रही है, जिसकी वजह से इंटरनेट थोड़ा सा गया हुआ था। फ़िलहाल आया है तो, तो वीडियो शूट करके डालने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर हम करंटली निफ्टी और बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है सोलह हज़ार छः सौ पैंतालीस पे और बैंक निफ्टी आपका छत्तीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर सस्टेन करता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि यहाँ से इंडिकेशन दे रहा है कि दो ढाई सौ पॉइंट की और तेज़ी यहाँ पे आ सकती है। ठीक है, क्योंकि बैंक निफ्टी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है फिलहाल, वीकनेस थोड़ी सी कम है बैंक निफ्टी में, तो जाहिर सी बात है तो बैंक निफ्टी पे ही आप फोकस कर सकते हो। अगर हम यहाँ पे अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें ऑप्शन चेन डाटा में तो आपको देखने को मिलेगा, एक बार इसको रिफ्रेश करता हूँ। यहाँ पे देखो 16,700 की कॉल पे करीब 59 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, पुट पे करीब 22 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। 16,600 की कॉल पे 42 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, पुट पे करीब 46 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। इसका मतलब क्या है कि अगर हम 16,700 की तरफ इंट्राडे में बढ़ते हैं तो थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे मार्केट में आ सकती है। 16,650 के ऊपर अगर निफ्टी कामकाज करना स्टार्ट करता है तो फिर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दोबारा से डे हाई की तरफ निफ्टी जा सकता है। ये फिलहाल ऑप्शन चेन डाटा का सिनेरियो बन रहा है। ठीक है, अगर हम चार्ट पे अंडरस्टैंड करते हैं तो देखो यहाँ पे मैं पाँच मिनट का चार्ट लगाता हूँ और यहाँ पे आप देखो अभी करंटली ये 16,650 के आसपास ही अटक रहा है। ठीक है, आप देख रहे हो यहाँ पे, तो इस लेवल के ऊपर अगर निफ्टी दोबारा से सस्टेन करने लगता है तो ये डे हाई की तरफ बढ़ सकता है। अदरवाइज थोड़ी बहुत और प्रॉफिट बुकिंग देखने को यहाँ पे मिल सकती है, बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी ये फ़िलहाल मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि पॉजिटिव trend में क्या होता है, जैसी थोड़ी सी डिप आती है तुरंत इमीडिएटली बाइंग आती है। जब तक ये अपने प्रीवियस डे के लो को नहीं ब्रेक करता, यानी आपका जब तक ये 16,490 के नीचे नहीं जाता तब तक यहाँ पे थोड़ा सा क्या वॉलेटाइल ही रहेगा निफ्टी, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। ठीक है, बैंक निफ्टी की बात करें तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसको वेट करो, अगर थोड़ी देर बाद ये ऊपर जाने लगता है तो बहुत अच्छी बात रहेगी यहाँ पे, ये चीज़ समझ लीजिए। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं, देखो बैंक निफ्टी कंटिन्यूसली छत्तीस पाँच सौ के ऊपर सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। अगर यहाँ पे आप समझोगे तो बैंक निफ्टी के लिए अब जो नेक्स्ट टारगेट है वो काफ़ी बड़ा टारगेट हो सकता है, क्योंकि आप देख सकते हो कि ये 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर सस्टेन कर रहा है और अगर इसने हायर लेवल पे क्लोजिंग दे दी तो नेक्स्ट टारगेट सीधा सीधा आपको मिलता है, वो मिलता है आपको अराउंड सैंतीस हज़ार दो सौ का, यानी एक बड़ा मोमेंटम आपको अगले वीक में एक देखने को मिल सकता है बैंक निफ्टी में आरबीआई की क्रेडिट पॉलिसी से पहले। ठीक है ना, ये चीज़ समझ लीजिए। हो सकता है सैंतीस हज़ार, सैंतीस हज़ार पाँच सौ तक के करीब के जोन तक ये जाता हुआ दिखाई दे, लेकिन यहाँ से अगर ये आज क्लोजिंग दे गया ऊपर छत्तीस हज़ार छः सौ के ऊपर के आसपास की, तो फिर आपको सैंतीस हज़ार बहुत ही जल्द आता हुआ दिखाई दे सकता है। ठीक है, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। तो सबसे अच्छी चीज़ क्या है यहाँ पे अगर देखा जाए तो आपके पास ये जब तक लेवल ब्रेक नहीं होता जो कि है 35,880 का, तब तक आपको शॉर्ट नहीं करना है, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। तब तक आपको लॉन्ग में ही रहना है और लॉन्ग में रहोगे तो फ़ायदे में रहोगे जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होता है। भले मार्केट मूव करे ना करे, लेकिन शॉर्ट में आपको पैसा बहुत मुश्किल से मिलेगा। फिलहाल ये कंडीशन समझ लीजिए। हाँ, थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आएगी, लेकिन शार्पली प्रॉफिट बुकिंग आएगी वो थोड़ी सी एक्सपेक्टेशंस कम दिख रही हैं, ठीक है। इस लेवल के नीचे ही सेलिंग आएगी, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, क्योंकि उसके बाद मार्केट एक टॉप सा बनाता हुआ दिखाई देगा। अभी तो फिलहाल ये अपने हर हाई को निकालता जा रहा है, ठीक है ना। तो जब हर हाई को निकाल रहा है तो इसका मतलब क्या है कि अभी भी थोड़ा सा मोमेंटम पॉजिटिव है, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की बात करें तो डाउ फ्यूचर देख लेते हैं कैसा कामकाज कर रहा है। देखो करीब 45 पॉइंट नेगेटिव कामकाज कर रहा है। इंडेक्सेस फ्यूचर्स में जाएंगे तो करीब 51 और नैस्डैक करीब 100 पॉइंट नेगेटिव कामकाज कर रहा है। तो ऐसा कोई खास नेगेटिव नहीं है, बट हाँ इंपॉर्टेंट इवेंट है, इवेंट से पहले कुछ भी हो सकता है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। बट फिलहाल आप जब तक अगर आप ये रैली एंजॉय करना चाहते हो तो ये आप स्टॉप लॉस लगा लीजिए, 35,800 का थोड़ा सा बड़ा है, बट जब तक ये स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं होता तब तक आपको यहाँ पे पुल बैक ही देखने को मिलते रहेंगे, ठीक है। इतना आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।